नमस्कार। आज हम पढ़ेंगे Oliver Goldsmith का निबंध National Prejudices यानी कि राष्ट्रीय पूर्वाग्रह। ये निबंध हमारे सिलेबस में तो नहीं है। Doctor B R Ambedkar university Agra का जो सिलेबस है उसमें ये निबंध शामिल नहीं है, लेकिन शायद गोरखपुर यूनिवर्सिटी में ये निबंध है क्योंकि मुझे किसी बच्चे ने रिक्वेस्ट भेजी हुई है। तो चलिए शुरू करते हैं। Goldsmith's prose is graceful तो ये थोड़ा सा गोल्ड की प्रोज के बारे में दिया हुआ है बुक में कि गोल्ड स्मिथ की जो प्रोज है वो ग्रेसफुल है, यानी कि अच्छी है, गरिमापूर्ण है, एलिगेंट है, शानदार है, ल्यूसिड है, यानी कि बोधगम्य है। ल्यूसिड को बोधगम्य बोलते हैं। अब मैं बोधगम्य बोलूँगी तो आप में से कुछ कहेंगे कि भाई आपकी हिंदी को भी ट्रांसलेशन की ज़रूरत है। तो बोधगम्य वो चीज़ें होती हैं जो आसानी से समझ में आ जाती हैं, तो ल्यूसिड यानी आसानी से समझ में आती है। हालाँकि आप देखेंगे कि काफ़ी डिफ़िकल्ट वर्ड्स भी उसने यूज़ किए हैं। Let's find out, आओ पता लगाएँ। वाई, क्यों, ही डिस्क्राइब्स, वो वर्णन करता है National Prejudices, राष्ट्रीय पूर्वाग्रह। तो पूर्वाग्रह क्या होता है? जो चीज़ें हम पहले से सोच लेते हैं। हमारे समाज में बहुत सारे प्रेजुडिसेस होते हैं कि हम किसी के बारे में सोच लेते हैं, अच्छा वो उस धर्म का है, अरे तो फिर तो ज़रूर गलत होगा, या फिर उस जाति का है, अरे फिर तो उसमें ये बुराइयां होंगी, तो अच्छा निम्न वर्ग से आता है तो फिर इसको क्या आता होगा, क्या जानता होगा, अरे गांव का रहने वाला है, अरे तो इसको कहाँ नॉलेज होगी, इसको कहाँ अंग्रेज़ी आती होगी। तो ये हमारे प्रेजुडिसेस होते हैं, पूर्वाग्रह होते हैं, जब हम पहले से ही किसी के बारे में सोच लेते हैं कि वो ख़राब होगा। तो यहाँ पर डिस्क्राइब किए हैं, उन्होंने वर्णन किया है कुछ राष्ट्रीय पूर्वाग्रहों का एज एब्सर्ड एंड रिडिकुलस। तो एब्सर्ड कौन से होते हैं? जिनमें कोई लॉजिक नहीं होता, तर्कहीन, और रिडिकुलस हास्यास्पद। तो चलिए शुरू करते हैं। ये ऐसे यहाँ से शुरू होता है। एज I am, as जैसा कि I am मैं हूँ, one of that sauntering tribe of mortals. One यानी मैं एक हूँ उनमें से, किनमें से? That सॉन्टरिंग, सॉन्टरिंग मतलब घूमते रहने वाले, ट्राइब यानी ट्राइब तो कबीला होता है, तो मैं और कबीला एक मतलब यहाँ पर ट्राइब का मतलब हुआ एक प्रकार, घूमने वाले लोगों के प्रकार में से हूँ मैं, उनमें से हूँ, ऑफ मॉर्टल्स मनुष्य। तो जो घूमने वाले मनुष्य हैं मैं उनमें से एक हूँ। Who spend जो बिताते हैं द ग्रेटेस्ट पार्ट ज़्यादातर भाग of their life of their time अपने समय का इन टेवर्न्स टेवर्न्स वो रुकने के स्थान होते हैं, सराय बोलते हैं। सरायों में कॉफ़ी हाउसेस जहाँ लोग कॉफ़ी पीते हैं और डिस्कशन करते हैं तो कॉफ़ी हाउसेस में एंड अदर प्लेसेस और दूसरे स्थानों पर of public resort public resort जहाँ सार्वजनिक स्थान आप इनको बोल सकते हैं, जहाँ पब्लिक जाती है। I have there by तो there by इस प्रकार से। I have an opportunity तो मुझे एक अवसर मिला है ऑफ़ ऑब्जर्विंग ऑब्जर्व मीन्स अवलोकन करना, देखना, ध्यान से देखना। तो अवलोकन करने का एन इनफाइनाइट वेराइटी इनफाइनाइट क्या होता है? असीमित वेराइटी विविधता ऑफ़ कैरेक्टर्स पात्रों की, चरित्रों की। विच टू अ पर्सन जो कि एक व्यक्ति के लिए of a contemplative turn contemplative means विचारशील। टर्न यानी जो जिसका मस्तिष्क हो, जिसका दृष्टिकोण हो तो एक विचारशील दृष्टिकोण वाले व्यक्ति के लिए is a much higher entertainment is है अ मच हायर एक बहुत उच्च कोटि का एंटरटेनमेंट मनोरंजन then अपेक्षाकृत a view of all the curiosities a view एक दृश्य ऑफ़ ऑल the curiosities सारी क्यूरियोसिटीज क्या होती हैं? जो अच्छी चीज़ें होती हैं, सुखद चीज़ें होती हैं, मनोरंजक चीज़ें होती हैं, आकर्षक चीज़ें होती हैं, वो क्यूरियोसिटीज़ कहलाती हैं। तो all the curiosities of art and nature art कला की और नेचर यानी प्रकृति की। तो जितनी भी क्यूरियोसिटीज़ हैं आर्ट की और नेचर की, यानी कला की और प्रकृति की, उन सबसे ज़्यादा अच्छा है मेरे लिए इन विभिन्न लोगों के बारे में जानना, यानी घूमना फिरना और अलग अलग लोगों के बारे में जानना। इन वन ऑफ़ these यानी इनमें से एक में of my late rambles rambles यही मेरा जो घूमना है, मेरा जो भ्रमण है। तो लेट का मतलब यहाँ देर वाला नहीं है, लेट, मैं लेट हो गया तो आप बोलेंगे देर हो गया, लेकिन यहाँ पर, यहाँ लेट का मतलब है हाल ही के। देखिए तो बिल्कुल अलग अर्थ है, शब्द वही है लेकिन अलग अलग जगह अर्थ अलग होता है। तो यहाँ पर लेट का अर्थ है हाल ही के। तो मेरे हाल ही के एक भ्रमण के दौरान आय मैं एक्सीडेंटली संयोग से By chance fell into the company fell into यानी पहुँच गया the company संगति में ऑफ़ हाफ़ अ डजन आधा दर्जन जेंटलमैन यानी सज्जन लोगों की मैं, आधा दर्जन सज्जनों की संगति में मैं पहुँच गया by chance who were engaged engage यानी व्यस्त थे, जो कि बिज़ी थे, व्यस्त थे इन वार्म डिस्प्यूट वार्म जो गर्म जोशी से किया जा रहा है डिस्प्यूट वाद विवाद अबाउट सम पॉलिटिकल अफेयर किसी राजनीतिक अफेयर मुद्दा, किसी राजनीतिक मुद्दे के बारे में। The decision निर्णय ऑफ़ विच जिसका के एज दे जैसा कि वो वर थे इक्वली बराबर रूप से डिवाइडेड यहाँ पर ये एन गलत छप गया है डिविडेंड का यहाँ पर अर्थ निकलेगा ही नहीं। यहाँ पर डिविडेंड भी वैसे वर्ड होता है, लेकिन वो अलग अर्थ में आता है। यहाँ पर जो अर्थ निकलेगा वो डिवाइडेड से ही निकलेगा तो इक्वली डिवाइडेड वो समान रूप से बटे हुए थे इन their sentiments अपनी भावनाओं में। They thought उन्होंने सोचा प्रॉपर उचित to refer to me to refer to me यानी मेरे पास आना विच जो कि नेचुरली प्राकृतिक रूप से ड्रू मी मुझको ले गया इन फॉर अ शेयर यानी शेयर भाग लेने के लिए ऑफ़ the conversation इस बातचीत में। तो यानी वो डिसीज़न खुद तो ले नहीं पा रहे थे क्योंकि अपनी भावनाओं में बटे हुए थे तो लेखक की ओर आए डिसीज़न करवाने के लिए और इसलिए लेखक को भी उनके कन्वर्सेशन में बातचीत लेनी पड़ी। अदरवाइज़ तो वो नहीं ले रहा था बातचीत में भाग। एमंगस्ट यानी कि मध्य में अ मल्टीप्लिसिटी मल्टीप्लिसिटी बहुतायत ऑफ़ अदर टॉपिक्स दूसरे टॉपिक्स की मुद्दों की, यानी दूसरे टॉपिक्स की, दूसरे मुद्दों की बहुतायत के बीच। We took occasion to talk of the different characters we took occasion यानी हमने मौका पाया to talk to to talk of बातचीत करने का। किसके बारे में? द डिफरेंट कैरेक्टर्स विभिन्न लोगों के of the several nations of Europe several बहुत सारे नेशंस राष्ट्र ऑफ़ यूरोप यूरोप के। यूरोप के बहुत से राष्ट्रों के लोगों के बारे में बातचीत करने का हमें मौका मिला।
व्हेन जब वन ऑफ़ the gentleman महानुभावों में से एक कॉकिंग ठीक करते हुए his hat अपना टोप एंड एज्यूमिंग और मतलब ओढ़ते हुए, अपनाते हुए an such an air air का मतलब यहाँ हवा नहीं, यहाँ सच एन एयर का मतलब हाव भाव एक ऐसा हाव भाव ऑफ़ इम्पोर्टेंस महत्व का एज if जैसे कि ही हैड पजेस्ड वो रखते हों ऑल द मेरिट सारी योग्यता ऑफ़ द इंग्लिश नेशन अंग्रेज़ी राष्ट्र की इन his own person अपने खुद के व्यक्तित्व में। डिक्लेयर्ड उन्होंने घोषणा की दैट कि द डच यानी हॉलैंड के निवासी व अ पार्सल वो एक बंडल हैं ऑफ़ एवेरिशियस एवेरिशियस यानी कि लालची रैचेस रैचेस मीन्स बेचारे या फिर दुष्ट भी आप कह सकते हैं। तो लालची दुष्टों का एक बंडल है कौन लोग? हॉलैंड के निवासी, डच लोग। द फ्रेंच और फिर वो फ्रांसीसियों के बारे में बोले। द फ्रेंच यानी कि फ्रांसीसी लोग अ सेट वो एक झुंड हैं ऑफ़ फ्लैटरिंग चापलूसी करने वालों का साइकोफेंट चापलूस। साइकोफेंट मतलब चापलूस होता है और फ्लैटरिंग चापलूसी करना। तो चापलूसी करने वाले या बटरिंग करने वाले, मक्खन लगाने वाले चापलूसों का एक झुंड है कौन? फ्रांसीसी लोग। That the Germans और फिर वो जर्मन्स के बारे में अपनी राय देने लगे कि जो जर्मनी के निवासी हैं, वह ड्रंकन सॉर्ट्स पियक्कड़ लोग हैं। वैसे तो फ्रेंच वाइन सबसे अच्छी मानी जाती है, लेकिन जर्मनी की वाइन भी बहुत अच्छी होती है। तो उन्होंने कहा कि जर्मनी के लोग तो पियक्कड़ लोग हैं। एंड बीस्टली ग्लटन, बीस्टली जानवरों के जैसे ग्लटन यानी कि पेटू, खाने पीने वाले लोग होते हैं जर्मन्स, तो उनको पेटू बोला और पियक्कड़ बोला। एंड the Spaniards और स्पेन के रहने वाले लोग, प्राउड, घमंडी, हॉटी, हॉटी मतलब वही गुस्सेबाज, एंड सरली टायरेंट्स, सरली को आप तुनक मिजाज कह सकते हैं और टायरेंट्स तानाशाह, मतलब उनकी प्रकृति ऐसी होती है। बट लेकिन दैट के इन ब्रेवरी बहादुरी में, जेनरोसिटी उदारता में, क्लीमेंसी दया भाव में, And in very other virtue very की जगह यहाँ एवरी होना चाहिए। And in every other virtue और दूसरे प्रत्येक गुण में द इंग्लिश अंग्रेज़ लोग एक्सेल्ड आगे हैं all the rest of the world सारे बाकी संसार से। The rest का मतलब होता है बाकी ऑफ़ द वर्ल्ड संसार। तो सबसे आगे अंग्रेज़ हैं। हम भी तो कहते हैं सबसे आगे होंगे हिंदुस्तानी। वैसे ही ये बोले कि भाई सबसे आगे अंग्रेज़ हैं तो हम जब कहते हैं कि भाई सबसे आगे होंगे हिंदुस्तानी तो हम किसी को नीचा थोड़ी ना दिखाते हैं, हम किसी और की बुराई थोड़ी ना करते हैं, भाई अपनी तारीफ़ कर रहे हैं, दूसरे की बुराई तो नहीं कर रहे। तो ओलिवर गोल्ड स्मिथ यहाँ पर इस बात से नाराज़ है कि इन साहब ने ये तो कहा कि अंग्रेज़ सबसे आगे हैं, लेकिन साथ में इन्होंने दूसरे लोगों की बुराइयाँ भी बताई कि भाई फ्रेंच लोगों में ये खराबी है, जर्मन्स में ये खराबी है, हॉलैंड वालों में ये खराबी है। तो ये प्रेजुडिस कहलाते हैं। जब आप दूसरों के बारे में बुरा सोचते हैं तो ये पूर्वाग्रह कहलाता है और इंग्लिश में प्रेजुडिस कहलाता है और इनके खिलाफ है ओलिवर गोल्डस्मिथ। दिस ये वेरी लर्नेड, बहुत ज्ञान से भरा हुआ, एंड जुडिशियस और न्याय संगत रिमार्क टिप्पणी वॉज़ रिसीव्ड प्राप्त किया गया। विद अ जनरल स्माइल एक सामान्य मुस्कान के साथ ऑफ़ एप्रोबेशन एप्रोबेशन समर्थन होता है, समर्थन की मुस्कान के साथ बाय ऑल द कंपनी सारे लोगों के द्वारा ऑल द कंपनी यानी वहाँ जितने लोग बैठे होते सभी तो अंग्रेज़ थे। तो भाई जब तारीफ़ हुई कि भाई अंग्रेज़ सबसे आगे हैं तो सारे लोग एप्रोवेशन यानी कि समर्थन के साथ मुस्कुराए। ऑल सभी आई I mean mean, मेरा मतलब है बट सिवाय योर अम्बल सर्वेंट आपका विनम्र सेवक। तो आपका विनम्र सेवक यहाँ कौन है? ओलिवर गोल्ड स्मिथ हमसे कह रहा है, हम पढ़ रहे हैं ना उसका निबंध तो हमसे कह रहा है कि मैं आपका जो विनम्र सेवक हूँ उसके सिवाय बट का मतलब यहाँ लेकिन नहीं है, यहाँ बट का मतलब है सिवाय, और मैं आपका विनम्र सेवक। तो आप ये बात नोट करेंगे कि देखिए कैसे वो हमसे बात कर रहा है और हम, हमसे कह रहा है कि मैं आपका विनम्र सेवक हूँ। तो जब आप लिखेंगे ना ओलिवर गोल्ड स्मिथ की राइटिंग स्टाइल पे लिखेंगे तो ये बात वहाँ पर मेंशन करेंगे। हु जो कि एंडेवरिंग प्रयास करते हुए, कोशिश करते हुए टू कीप बनाए रखने की माई ग्रेविटी मेरी गंभीरता को एज वेल एज इतने अच्छे तरीके से एज I could जितना मैं कर सकता था। एंड रिक्लाइनिंग और झुकाते हुए my head मेरा सिर अपॉन my arm अपनी बाह पर।
कंटिन्यूड मैंने जारी रखा। फॉर सम टाइम कुछ समय तक इन अ पोस्चर पोस्चर यानी बैठने का तरीका होता है तो उस पोस्चर में, स्थिति में ऑफ़ अफेक्टेड अफेक्टेड क्या होती है? जब हम किसी चीज़ को दिखाते हैं, दिखावे की तो अफेक्टेड दिखावे की थॉटफुलनेस विचारशीलता, यानी ऐसे बैठ गया अपना हाथ, अपने हाथ पे अपना सिर रख के, जैसे कि मैं बहुत विचार में डूबा हुआ हूँ। अफेक्टेड बनावटी विचारशीलता। एज if जैसे कि I had been musing muse माने सोचना, जैसे कि मैं सोच रहा था ऑन समथिंग एल्स किसी और चीज़ के बारे में। एंड और did not seem यानी मैंने ऐसा दिखाया सीम मीन्स प्रतीत होना, और जब प्रतीत ना हो टू अटेंड कि मैं ध्यान दे रहा हूँ टू the subject विषय पर ऑफ़ कन्वर्सेशन बातचीत के, यानी उनका जो कन्वर्सेशन चल रहा है, उनकी जो बातचीत चल रही है, उस विषय पर मैं ध्यान नहीं दे रहा हूँ, ऐसा मैंने दिखाया। होपिंग उम्मीद करते हुए बाय these means इन साधनों के द्वारा, इन तरीकों के द्वारा टू अवॉइड बचने की the disagreeable disagreeable असहमतिपूर्ण नेसेसिटी आवश्यकता ऑफ़ एक्सप्लेनिंग व्याख्या करने की my self खुद की एंड और there bye इस प्रकार डिप्राइविंग वंचित करते हुए the gentleman सज्जनों को ऑफ़ his imaginary happiness उसकी जो काल्पनिक खुशी थी उससे। यानी मैं, वो तो सज्जन सोच रहे होंगे कि भाई लेखक ने गोल्ड स्मिथ ने भी उनकी बात सुनी है और उनका समर्थन कर रहा है, लेकिन गोल्ड स्मिथ तो ये दिखा रहा है कि वो उनकी बात ही नहीं सुना रहा, सुन रहा है, उन पर ध्यान नहीं दे रहा है, कुछ और बात सोच रहा है और इस तरीके से गोल्ड स्मिथ ने उन सज्जन को वंचित कर दिया उनकी काल्पनिक खुशी से। बट लेकिन माय मेरा स्यूडो पैट्रियट अब इसमें पैट्रियट तो आप जानते होंगे कि पैट्रियट मीन्स होता है देशभक्त। अब ये स्यूडो क्या बला है भाई? स्यूडो होता है काल्पनिक या फिर आ, आप कहिए कि झूठा या फिर कहिए कि नकली है ना? तो स्यूडो नकली झूठा काल्पनिक वो होता है। स्यूडो स्यूडोनिम होता है ना? अक्सर आपने देखा होगा कुछ जो लेखक होते हैं उनका नाम कुछ और होता है और वो किसी और नाम से लिखते हैं तो वो स्यूडोनिम कहलाता है उनका। तो स्यूडो मतलब काल्पनिक या फिर नकली।
तो इसको स्यूडो पैट्रियट क्यों बोला Oliver Goldsmith ने? क्योंकि मुझे लग रहा है Oliver Goldsmith किसी भी ऐसे व्यक्ति को जो दूसरे देश की बुराई करे, उनके नज़र में वो व्यक्ति वास्तव में पैट्रियट नहीं है। तो उन्होंने इनको बोला स्यूडो पैट्रियट। ये सवाल आपसे पूछा जा सकता है और टिप्पणी में भी शॉर्ट आंसर टाइप में पूछा जा सकता है कि Oliver Goldsmith ने उस व्यक्ति को स्यूडो पैट्रियट क्यों कहा है, जबकि भाई वो तो अपने देश से प्यार कर रहा है, देश की तारीफ ही तो कर रहा है कि भाई अंग्रेज सबसे अच्छे हैं। तो इस ये बात कहना, मान लीजिए आप कहें हिंदुस्तानी सबसे अच्छे हैं तो आप पैट्रियट हुए ना, तो इनको स्यूडो पैट्रियट क्यों कहा कह रहा है? तो इसका जवाब आप क्या देंगे कि Oliver Goldsmith की नज़र में वो व्यक्ति जो दूसरे देश की बुराई कर रहा है वो सच्चे अर्थों में पैट्रियट नहीं है। तो बट my pseudo patriot, लेकिन मेरा ये जो नकली देशभक्त है, had no mind, had no mind उसका कोई इरादा नहीं था। माइंड का अर्थ यहाँ मस्तिष्क नहीं, यहाँ माइंड का अर्थ है इरादा। उसका कोई इरादा नहीं था टू let me escape, यानी मुझे बचकर जाने देने का, सो इजीली, इतनी आसानी से। Not satisfied, इस बात से सहमत नहीं, दैट के his opinion, उसकी राय, should pass, गुजर जाए, विदाउट, बिना, कॉन्ट्रडिक्शन, विरोध के। He was determined, वो दृढ़ था, टू have it, इसको ratified by the suffrage of everyone in the company. To have it ratified मतलब इसको मनवाने के लिए, he was determined, वो दृढ़ था, टू have it ratified, इसको मनवाने के लिए, बाय the suffrage, यानी सफरेज वोट डाल के, ऑफ एवरीवन, हर किसी का, इन the company, जो कि वहाँ पर मौजूद थे, संगति जो थी पूरी उससे मनवाना चाहते थे वो। फॉर which purpose, इस उद्देश्य से, एड्रेसिंग हिमसेल्फ, अपने आप को संबोधित करते हुए, टू मी, मेरी ओर, विद एन एयर, एक हाव भाव के साथ, ऑफ इनएक्सप्रेसिबल, इनएक्सप्रेसिबल, एक्सप्रेस माने अभिव्यक्त करना, एक्सप्रेसिबल जिसको अभिव्यक्त किया जा सके, इनएक्सप्रेसिबल जिसको अभिव्यक्त न किया जा सके। तो एक ऐसे हाव भाव के साथ जिसको अभिव्यक्त नहीं किया जा सकता, इनएक्सप्रेसिबल कॉन्फिडेंस, आत्मविश्वास के साथ, ही आस्क्ड मी, उन्होंने मुझसे पूछा, if, if का मतलब यदि होता है और यहाँ पे आएगा कि क्या, He asked me if I was of the same way of thinking कि क्या मैं आ, नहीं था वॉज़ not नहीं था of the same way of thinking इसी प्रकार की सोच का। As I am never forward as जैसा कि I am मैं हूँ नेवर कभी नहीं फॉरवर्ड आगे आने वाला इन गिविंग my opinion अपनी राय देने के लिए स्पेशली विशेष रूप से व्हेन जब I have reason मेरे पास कारण हो टू बिलीव विश्वास करने का दैट कि it will not be agreeable it ये यानी कि मेरी राय will not be नहीं होगी एग्रीएबल सहमत होने लायक। सो, इसलिए व्हेन जब I am obliged मैं बाध्य होता हूँ टू गिव it इसको देने के लिए। आई मैं ऑलवेज हमेशा होल्ड it इसको रोके रहता हूँ for a maxim to speak my real sentiment. देखिए, वैसे तो मैक्सिम का जो मतलब होता है वो होता है सूक्ति या कहावत, प्रोवर्ब, यानी कोई मीनिंगफुल जो सेंटेंस होता है उसको मैक्सिम बोला जाता है। लेकिन यहाँ पर इसका मतलब है फॉर अ मैक्सिम मतलब ज़्यादा से ज़्यादा देर तक। I always hold it, मैं हमेशा इसको रोके रखता हूँ। फॉर अ मैक्सिम यानी ज़्यादा से ज़्यादा देर तक, टू स्पीक बोलने के लिए, माय रियल सेंटिमेंट्स अपनी वास्तविक भावनाओं को। आई मैंने, देयरफॉर इसलिए, टोल्ड हिम उसको बताया, दैट के फॉर my own part जहाँ तक मेरा सवाल है, फॉर my own part यानी मेरे बिहाफ पर, जहाँ तक मेरी बात है, जहाँ तक मेरा सवाल है, I should not have ventured मैं वेंचर मीन्स साहस करना, मैं साहस नहीं करूँगा, टू टॉक बोलने का, बात करने का, in such a peremptory strain. In such यानी एक ऐसे, पेरेम्प्टरी का मतलब होता है कि निर्णयात्मक, डिसीसिव, स्ट्रेन लहजे में, तो मैं ऐसे निर्णयात्मक लहजे में बात करने का साहस नहीं करूँगा, अनलेस जब तक कि, यदि ना, यदि मैंने ना किया हो, I had made यदि मैंने ना किया हो, the tour of Europe, Europe का भ्रमण। तो भाई जब तक मैं फ्रांस नहीं गया, मैं जर्मनी नहीं गया, स्पेन नहीं गया, हॉलैंड नहीं गया, तो इन देशों के लोगों के बारे में अपनी राय कैसे दे दूं? तो ऐसा कोई निर्णयात्मक स्टेटमेंट, कथन मैं नहीं दे सकता जब तक कि मैंने यूरोप का एक भ्रमण ना किया हो।
एंड एग्जामिन्ड और ना परखा हो, ना देखा हो, ना निरीक्षण किया हो द मैनर्स यानी तौर तरीकों का ऑफ़ these several Nations इन विभिन्न राष्ट्रों के। विद ग्रेट केयर बहुत सावधानी से एंड एक्यूरेसी और सटीकता से। दैट ये परहैप्स शायद अ मोर इम्पार्शियल जज तो दैट का यहाँ मतलब आएगा के कि शायद एक ज़्यादा मोर ज़्यादा इम्पार्शियल यानी जो कि भेदभाव ना करता हो निष्पक्ष जज यानी न्यायाधीश वुड not scruple मतलब कि वुड not scruple यानी नहीं हिचकेगा टू एफर्म कहने में दैट कि द डच यानी कि हॉलैंड वासी were more frugal and industrious Holland वासी हैं मोर ज़्यादा फ्रूगल मितव्ययी मितव्ययी वो होते हैं जो कम खर्चे में अपना काम चला लेते हैं एंड इंडस्ट्रियस और परिश्रमी। द फ्रेंच फ्रांसीसी वर हैं फ्रांसीसी मोर ज़्यादा। टेम्परेट यानी कि टेम्परेट वो लोग होते हैं जिन्हें जल्दी गुस्सा नहीं आता, जो अपने व्यवहार पर नियंत्रण करना जानते हैं एंड पोलाइट और विनम्र। The Germans Germany के रहने वाले मोर हार्डी ज़्यादा आप कहिए कि श्रम करने वाले, ज़्यादा साहसी एंड पेशेंट और धैर्यवान ऑफ़ लेबर यानी लेबर परिश्रम, यानी मेहनत मेहनत में एंड फेटिक और थकान में, यानी उनको जल्दी थकान नहीं होती। जहाँ बात लेबर की और फेटिक की होती है, यानी परिश्रम की और थकान की होती है तो जर्मन लोग हार्डी यानी कि श्रम करने वाले होते हैं और पेशेंट पेशेंट का मतलब यहाँ मरीज़ नहीं, बल्कि धैर्यवान होते हैं, उनके अंदर पेशेंस होता है। एंड और द स्पेनियार्ड्स स्पेन के रहने वाले मोर स्टेड एंड सिडेट अधिक शांत होते हैं और गंभीर होते हैं। स्टेड शांत सिडेट गंभीर। Then the English अंग्रेज़ों से। हु जो कि दो, हालाँकि अनडाउटेडली निस्संदेह ब्रेव बहादुर होते हैं एंड जेनरस और उदार होते हैं। वर हैं, यहाँ पर वर का मतलब वो क्योंकि उन्होंने इस तरीके से कहा है ना कि जैसे यूनिवर्सल ट्रुथ हो तो हैं। एट द सेम टाइम साथ ही रैश रैश का मतलब जल्दबाजी में काम करने वाले हेड स्ट्रॉन्ग वो भी अधीर हुए हेड स्ट्रॉन्ग भी मतलब जो बिना सोचे समझे काम करते हैं। And to despond in adversity और टू डेस्पॉन्ड मतलब कि निराश हो जाने वाले इन एडवर्सिटी बुरे दिनों में। जब दुर्भाग्य आता है एडवर्सिटी मीन्स दुर्भाग्य तो दुर्भाग्य के दिनों में, बुरे दिनों में निराश हो जाने वाले होते हैं। I could easily perceive easily आसानी से परसीव देख सकता था, मैं आसानी से देख सकता था दैट के ऑल द कंपनी सारी संगत began to regard me began यानी करने लगी क्या? टू रिगार्ड मीन्स मानना मी मुझको मुझको मानने लगी या मुझको देखने लगी। विद अ जेलस आई एक ईर्ष्या से भरी नज़र से, सारी संगत मुझे ईर्ष्या से भरी नज़र से देखने लगी। बिफोर इससे पहले के I had finished मैं समाप्त कर पाता my answer अपना जवाब। विच जो कि I had no sooner done मैंने जैसे ही किया then वैसे ही the patriotic gentleman observed patriotic देशभक्त जेंटलमैन सज्जन ऑब्जर्व्ड उन्होंने देखा, या फिर उन्होंने ऑब्जर्व का मतलब देखना भी होता है ऑब्जर्व का मतलब कहना भी होता है। तो उन्होंने यहाँ पर, क्योंकि आगे ये सेंटेंस जुड़ा हुआ है दैट से तो यहाँ पर इसका मतलब हुआ ऑब्जर्व का उन्होंने कहा। With a contemptuous sneer contemptuous नफरत से भरी हुई स्नियर मुस्कुराहट, या फिर मजाक किसी का बनाना स्नियरिंग होता है। तो उन्होंने एक नफरत भरी मुस्कान के साथ कहा, क्या कहा? दैट कि ही वॉज़ ग्रेटली सरप्राइज्ड वो ग्रेटली बहुत सरप्राइज्ड आश्चर्यचकित थे। हाउ कैसे? सम पीपल कुछ लोग could have the conscience conscience अंतरात्मा, और या फिर ज़मीर, उर्दू में बोलते हैं ज़मीर, हिंदी में बोलते हैं अंतरात्मा और इंग्लिश में बोलते हैं कॉन्शियंस। तो कैसे कुछ लोगों के अंदर अंतरात्मा हो सकती है टू लिव रहने की इन अ कंट्री एक देश में विच जिसको के दे did not love वो प्यार नहीं करते। अब ऐसा क्यों बोला भाई प्यार नहीं करते? क्योंकि उन्होंने यहाँ बोल दिया ना, गोल्ड स्मिथ ने क्या बोल दिया यहाँ? अपने देश वालों, देशवासियों के बारे में क्या बोल दिया? देखिए यहाँ ये जो, ये वाला सेंटेंस आपने नोटिस किया, At at the same time rash headstrong and despondent तो उसने अंग्रेज़ों को क्या बोल दिया? खुद एक अंग्रेज़ है Oliver Goldsmith और उसने अंग्रेज़ों को बोल दिया rash headstrong and despondent मतलब कि बड़े अधीर होते हैं, बिना सोचे समझे काम करने वाले होते हैं, निराशावादी होते हैं तो ये सारी बातें बोल दी। तो ये बात सुनकर उन महानुभाव ने कहा कि ऐसे कुछ लोग हैं जिनके अंदर ज़मीर होता है कि एक देश में रहते हैं उसको प्यार किए बिना। They did not love and to enjoy और मज़े लेते हैं the protection सुरक्षा के ऑफ़ अ गवर्नमेंट एक सरकार के टू विच जिसको के इन their hearts अपने दिलों में दे वर इनवेटरेट एनिमीज मतलब कि देवर वो हैं इनवेटरेट इनवेटरेट का मतलब होता है कट्टर या फिर पुराने एनिमीज दुश्मन, जिसके वो पुराने दुश्मन हैं अपने दिलों में, उसी सरकार से सुरक्षा लेते हैं, उसी देश में रहते हैं और उसको प्यार भी नहीं करते। कमाल है भाई। हम भी ऐसा बोलते हैं कुछ लोगों के बारे में। फाइंडिंग पाकर दैट कि by this modest declaration by द्वारा दिस ये मॉडेस्ट विनम्र डिक्लेरेशन उद्घोषणा ऑफ़ my sentiments यानी कि अपनी सेंटिमेंट्स अपनी भावनाएँ इस तरीके से व्यक्त करके I had forfeited मैं फोरफीट मतलब खो देना। मैं खो चुका था the good opinion अच्छी राय ऑफ़ my companions अपने साथियों की एंड गिवन देम और उन्हें दे चुका था अकेजन अवसर टू कॉल करने का, कहने का माय पॉलिटिकल प्रिंसिपल्स मेरे राजनीतिक सिद्धांतों को इन क्वेश्चन तो कॉल इन क्वेश्चन ये एक साथ जुड़ेगा। कॉल इन क्वेश्चन का मतलब सवाल खड़ा करना, प्रश्न चिन्ह लगाना, कटघरे में खड़ा करना। तो मैं अवसर दे चुका था उन लोगों को कि वो मेरे पॉलिटिकल प्रिंसिपल्स को, मेरे राजनीतिक सिद्धांतों को कटघरे में खड़ा करें, उन पर प्रश्न चिन्ह लगाएँ, उन पर सवालिया निशान लगाएँ। एंड और वेल नोइंग अच्छी तरह जानते हुए दैट के it was ये था इन बेन बेकार टू आर्ग्यू तर्क करना विद मैन लोगों से हु वर जो कि थे सो वेरी फुल इतने ज़्यादा भरे हुए ऑफ़ देमसेल्व्स अपने आप से, है ना? जो अपने आप से भरा हुआ है मतलब कि जो अपने ही विचारों को सर्वोच्च मानता है तो उससे तर्क करना बेकार है।
आई थ्रू डाउन मैंने फेंक दिया माई रेकनिंग रेकनिंग तो होता है गणना करना, अनुमान, भरोसा तो जो भी था मेरा अनुमान मैंने छोड़ दिया, मैंने अपना भरोसा छोड़ दिया। और उसके बाद क्या हुआ? एंड रिटायर्ड और मैं चला गया टू my own lodgings अपने लॉज लॉजिंग वो जगह होती है जहाँ हम रहते हैं तो अपने निवास स्थान को मैं लौट गया। रिफ्लेक्टिंग विचार करते हुए ऑन the absurd absurd होता है अतार्किक मतलब इलॉजिकल एंड और रिडिकुलस हास्यास्पद नेचर प्रकृति ऑफ़ नेशनल राष्ट्रीय प्रेजुडिस दुर्भावना की एंड प्रीपोजेशन प्रीपोजेशन दुर्भावना, है ना? प्रेजुडिस मैंने अभी आपको बताया कि पूर्वाग्रह होते हैं तो पूर्वाग्रह भी दुर्भावनाएँ ही होती हैं तो प्रीपोजेशन और प्रेजुडिस दोनों का मतलब एक ही है, प्री दोनों में लगा हुआ है पी आर ई प्री और प्री प्रेजुडिस में भी प्री है और प्री पोजेशन में भी प्री है। तो प्री का मतलब आप जानते हैं होता है पहले ही। तो पहले ही हमने जो अपना विचार बना रखा है, अपनी जो ओपिनियन बना रखी है, अपनी राय बना रखी है और जो राय नकारात्मक भी है और हमने पहले से बना रखी है, वो प्रेजुडिस या प्रीपोजेशन होता है, दुर्भावना, पूर्वाग्रह। तो मैं इन पूर्वाग्रहों पर विचार करता हुआ अपने निवास स्थान को चला गया। Among all the famous sayings famous प्रसिद्ध सेइंग्स कहावतें ऑफ़ एंटिक्विटी मीन्स प्राचीनता की और एमंग मीन्स मध्य। तो जितनी भी प्रसिद्ध प्राचीन कहावतें हैं उनमें, उनके मध्य there is none कोई भी नहीं है that does जो कि करती हो ग्रेटेस्ट ऑनर यानी महानतम सम्मान टू the author लेखक को और एफोर्ड्स या फिर लाती हो ग्रेटर प्लेजर ज़्यादा खुशी टू the reader पाठक को। At least if he be a person of a generous and benevolent heart at least कम से कम इफ़ यदि ही बी वो है अ पर्सन एक व्यक्ति ऑफ़ अ जेनरस एक उदार एंड बेनिवोलेंट बेनिवोलेंट जो कि परहित के बारे में सोचता है, दूसरों के भले के बारे में सोचता है, वैसा हार्ट हृदय। Then उससे दैट ऑफ़ द फिलोसोफर उस दार्शनिक की हु जो कि बीइंग आस्क्ड जब उससे पूछा गया what country man he was कि किस देश का निवासी वो है।
रिप्लाइड, उसने उत्तर दिया, दैट कि ही वॉज, वो था, a citizen of the world, एक सिटीजन, एक नागरिक, ऑफ द वर्ल्ड, संसार का। तो ये जो a citizen of the world, ये गोल्ड स्मिथ की एक किताब का भी नाम है। How few, कितने कम, आर there हैं, टू बी फाउंड, पाए जाते हैं, यानी कितने कम पाए जाते हैं, इन मॉडर्न टाइम्स, आधुनिक समय में, who can say, जो कह सकते हैं, द सेम, यही बात, यानी कितने लोग हैं आधुनिक समय में जो ये कह सकें कि वो किसी एक देश के नहीं बल्कि सारे संसार के निवासी हैं, सारे संसार के नागरिक हैं। और हुज कंडक्ट, और या हुज जिनका कंडक्ट व्यवहार, इज कंसिस्टेंट, कंसिस्टेंट यानी लायक है, कंसिस्टेंट का मतलब मैच करता हो, मेल खाता हो, विद सच अ प्रोफेशन, ऐसे प्रोफेशन व्यवसाय होता है, लेकिन यहाँ इसका मतलब हुआ सोच, प्रोफेशन का मतलब यहाँ ऐसी सोच, तो ऐसी सोच से मेल खाता हो, ऐसे उनका व्यवहार, ऐसे कितने लोग हैं। वी आर नाउ बिकम, हम अब हो गए हैं, सो मच, इतने ज़्यादा, इंग्लिशमैन, अंग्रेज, फ्रेंचमैन, फ्रांसीसी, डचमैन, हॉलैंडवासी, स्पेनियार्ड, स्पेन के निवासी, और जर्मन्स या जर्मनी के निवासी, दैट के वी आर, हम हैं, नो लॉन्गर, अब नहीं, सिटीजन्स ऑफ द वर्ल्ड, संसार के नागरिक, अब हम संसार के नागरिक नहीं रहे, हम किसी एक देश के नागरिक हो गए हैं। सो मच, इतना ज़्यादा, the natives of one particular spot, the natives निवासी, ऑफ वन एक पर्टिकुलर विशेष, स्पॉट स्थान के, किसी विशेष स्थान के निवासी हम हो गए हैं, और मेंबर्स या फिर हम मेंबर सदस्य हो गए हैं, ऑफ वन एक पैटी तुच्छ सोसाइटी समाज के, दैट के वी नो लॉन्गर हम अब नहीं, कंसिडर मानते हैं, आर सेल्व्स अपने आप को, एज द जनरल सामान्य, इनहेबिटेंट्स निवासी, ऑफ द ग्लोब इस ब्रह्मांड के। यूनिवर्स ब्रह्मांड होता है, लेकिन ग्लोब तो धरती हुई, इस प्लानेट के, इस ग्रह के, धरती के। और या फिर मेंबर्स सदस्य, ऑफ दैट ग्रांड सोसाइटी उस महान समाज के, विच जो कि कॉम्प्रिहेंड्स समझता हो, ऑफ द ग्लोब इस धरती को, और या मेंबर्स सदस्य, ऑफ दैट ग्रांड सोसाइटी उस महान समाज के, विच कॉम्प्रिहेंड्स जो कि समझता हो, द होल ह्यूमन काइंड सारी मानव जाति को।
Did these prejudices क्या, क्योंकि डिड पहले आया है तो क्या होना चाहिए, लेकिन ये सेंटेंस ख़त्म कहाँ हो रहा है भाई? अरे, कहीं तो क्वेश्चन मार्क दिख ही नहीं रहा। चलिए तोड़ तोड़ के पढ़ना पड़ेगा, लग रहा है ज़्यादा ही लंबा सेंटेंस है। Did these prejudices क्या ये पूर्वाग्रह प्रिवेल होते हैं? ओनली केवल एमंग मध्य the meanest सबसे ज़्यादा निकृष्ट, नीच एंड लोएस्ट वो भी नीच हुए, सबसे ज़्यादा नीच। ऑफ़ the people लोगों में परहैप्स शायद they might be उनको एक्सक्यूज्ड एक्सक्यूज माने माफ़ करना, शायद उनको माफ़ किया जा सके। यानी अगर ये आ, सबसे ज़्यादा निकृष्ट लोगों में, नीच लोगों में, गरीब लोगों में, निम्न वर्ग के लोगों में अगर ये प्रेजुडिस हों, ये पूर्वाग्रह हों, ये दुर्भावनाएँ हों तो उनको माफ़ किया जा सकता है शायद। एज क्योंकि they have वो उनके पास हैं फ्यू ना के बराबर, बहुत कम। If any opportunities अगर कोई है भी अपॉर्चुनिटी अवसर ऑफ़ करेक्टिंग सुधारने का देम अपने आप को बाय रीडिंग पढ़कर ट्रैवलिंग यात्रा करके और कन्वर्सिंग या बातचीत करके विद फॉरेनर्स विदेशियों से। बट लेकिन the misfortune दुर्भाग्य इज़ है दैट के दे इनफैक्ट वो संक्रमित करते हैं the minds मस्तिष्कों को एंड इन्फ्लुएंस और प्रभावित करते हैं the conduct व्यवहार को इवन ऑफ़ आर जेंटलमैन हमारे सज्जन लोगों के भी, यानी पढ़े लिखे लोगों के भी, संभ्रांत लोगों के भी। ऑफ़ दोज उनके आई I mean mean, मेरा मतलब है who have जो रखते हैं एवरी टाइटल हर अधिकार टू these appellation in appellation का मतलब नाम होता है, पदवी होता है, इस, यानी जेंटलमैन कहलाते हैं वो तो ये एक पदवी हुई, एक नाम हुआ। तो इस टाइटल को, इस पदवी को पाने का हर अधिकार वो रखते हैं but an exemption from prejudice उनके पास नहीं है तो केवल एग्जेम्पशन एग्जेम्पशन मीन्स छुटकारा फ्रॉम प्रेजुडिस पूर्वाग्रहों से, यानी वह कहने को तो वो जेंटलमैन है, लेकिन वो पूर्वाग्रहों से एग्जेम्प्टेड नहीं है, पूर्वाग्रहों से वो छुटकारा नहीं पा सके हैं। विच जो कि हाउएवर किंतु इन my opinion मेरी राय में ओट टू बी रिगार्डेड उनको माना जाना चाहिए as the characteristical mark characteristical यानी विशेष मार्क गुण ऑफ़ अ जेंटलमैन एक सभ्य आदमी का। यही होना चाहिए कि वो उसके अंदर प्रेजुडिस ना हो। फॉर क्योंकि लेट अ मैंस बर्थ एक आदमी का जन्म बी एवर सो हाई कभी इतना ऊँचा हो his station उसका जो स्टेशन वैसे तो निवास स्थान यानी उसका जो खानदान है, उसका जो घर है, परिवार है एवर सो एग्जाल्टेड इतना एग्जाल्टेड मीन्स भी ऊँचा होता है, ऊँचा हो, और his Fortune या उसका भाग्य एवर सो लार्ज इतना विशाल हो यट फिर भी इफ़ यदि he is not free वो मुक्त नहीं है। From national and other prejudices राष्ट्रीय और दूसरे प्रेजुडिसेस पूर्वाग्रहों से I should make bold तो मैं बहादुरी से कहूँगा टू टेल हिम उसको बताऊँगा, मैं इतना बहादुर बनूँगा कि उसको बता सकूँ दैट के he had a low and vulgar mind के ही दैट के he had उसके पास है अ लो एक नीच एंड वल्गर और वल्गर होता है जो कहिए कि असभ्य होता है, असभ्य दिमाग उसके पास है, मैं उससे कहूँगा। And had no just claim और उसका जस्ट मीन्स न्याय संगत क्लेम दावा, उसका कोई न्याय संगत दावा नहीं बनता to the character of a gentleman एक सज्जन पुरुष कहलाने का, यानी कैरेक्टर चरित्र एक, एक सज्जन पुरुष का कैरेक्टर हासिल करने का कोई उसका दावा नहीं बनता। हमारे कबीरदास जी ने भी कहा है, बड़ा हुआ तो क्या हुआ, जैसे पेड़ खजूर, पंथी को छाया नहीं, फल लागे अति दूर। तो यानी कितने भी ऊँचे कुल में आप जन्म ले लीजिए, कितने भी बड़े हैं आप, लेकिन अगर आपके पास प्रेजुडिसेस हैं, पूर्वाग्रह हैं, दूसरों की आप अच्छाइयों को नहीं देख सकते, सिर्फ़ उनकी बुराइयों को देख सकते हैं, तो आप जेंटलमैन कहलाने के हकदार नहीं हैं। एंड और इनफैक्ट वास्तव में you will always find आप हमेशा पाओगे दैट के those are most apt those वो आर हैं मोस्ट सबसे ज़्यादा एप्ट उपयुक्त टू बोस्ट शेखी मारने में ऑफ़ नेशनल मेरिट राष्ट्रीय योग्यता की हु जो कि हैव रखते हैं लिटिल और नो थोड़ी सी या ना के बराबर मेरिट योग्यता ऑफ़ their own अपनी खुद की टू डिपेंड ऑन जिस पर निर्भर रह सकें। यानी जिनके अंदर खुद की योग्यता नहीं है, वो ही अपनी राष्ट्रीय योग्यता की बोस्ट डींगे हाँकते हैं। Then बजाय विच जो कि टू बी श्योर निश्चित रूप से नथिंग is more natural उससे ज़्यादा कोई और चीज़ स्वाभाविक नहीं है नेचुरल नहीं है, प्राकृतिक नहीं है। एग्ज़ाम्पल उन्होंने दिया the slender wine slender दुबली पतली वाइन होती है लता। तो जो लताएँ होती हैं, जो बेलें होती हैं, वो बड़ी कमज़ोर होती हैं, स्लेंडर होती हैं, दुबली पतली होती हैं तो वो क्या करती हैं?
ट्विस्ट्स लिपट जाती हैं अराउंड चारों ओर the sturdy मज़बूत ओक बलूत का पेड़। तो जो पेड़ है वो तो स्टर्डी होता है, मज़बूत होता है और जो लता है वो कमज़ोर होती है। तो वो क्या करती है, उस पेड़ के चारों ओर लिपट जाती है और इस तरीके से ऊपर उठ जाती है। तो ऐसे ही ये लोग हैं, ये उसी लता की तरह हैं जो खुद की तो जिसके पास ताकत नहीं होती तो वो देश के नाम पर खुद को ऊँचा दिखाना चाहते हैं। फॉर क्योंकि नो अदर रीजन कोई और कारण नहीं है इन the world संसार में। बट बल्कि because क्योंकि it has no strength इसके पास कोई ताकत नहीं है सफिशियंट पर्याप्त to to support itself to support संभालने की इट सेल्फ अपने आप को। Should it be alleged क्या ये कहा जाना चाहिए इन डिफेंस यानी बचाव में ऑफ़ National Prejudices राष्ट्रीय पूर्वाग्रह के दैट के it is ये है the natural स्वाभाविक एंड नेसेसरी और आवश्यक growth Vikas of love प्रेम का टू our country हमारे देश के लिए एंड और दैट के देयरफॉर इसलिए the former पहला कैन not be destroyed नहीं उसको, उसका विनाश किया जा सकता विदाउट हर्टिंग बिना चोट पहुँचाए the letter बाद वाले को। तो ये जो फॉर्मर the former और the letter तो the former क्या हुआ? प्रेजुडिस और the letter क्या हुआ? लव ऑफ़ the country तो ये कहना चाह रहा है कि फॉर्मर को डिस्ट्रॉय नहीं किया जा सकता, यानी प्रेजुडिस को डिस्ट्रॉय नहीं किया जा सकता बिना चोट पहुँचाए लेटर को। तो लेटर है देश का प्यार। तो क्या इसलिए हम प्रेजुडिस को बढ़ावा दे दें? क्योंकि कुछ लोगों का ऐसा मानना है कि भाई अगर आप ये प्रेजुडिस नहीं रखेंगे, दुर्भावना पूर्वाग्रह नहीं रखेंगे तो आप अपने देश को प्यार नहीं करेंगे। I answer, मेरा जवाब है दैट कि this is ये है अ ग्रॉस एक नीच फैलेसी कल्पना एंड डिल्यूजन और भ्रम, कि ये तो बड़ी गिरी हुई कल्पना है, ये बड़ा भ्रम है। अगर आप ऐसा सोचते हैं कि दूसरों को बुरा साबित किए बिना आप खुद को अच्छा साबित नहीं कर सकते, यानी दूसरे देश की बुराई किए बिना आप अपने देश की अच्छाई नहीं साबित कर सकते, दूसरे देशों के लोगों की बुराई किए बिना आप एक देशभक्त नहीं हो सकते, ये तो बहुत ही नीच सोच है, ये मानना है Oliver Goldsmith का। तो ये चीज़ें आप नोट करेंगे, आंसर देने के लिए ये सारी चीज़ें नोट करना बहुत ज़रूरी है।
कि ये एक भ्रम है और ऐसा एक देश में नहीं है, ये सिर्फ़ अंग्रेज़ों की बात नहीं कर रहा, हर देश में ऐसा भ्रम पाल लिया जाता है कि अगर आप किसी दूसरे मुल्क की बुराई करें तो आप बहुत बड़े देशभक्त हैं। लेकिन गोल्ड स्मिथ कहता है, नहीं, ये ज़रूरी नहीं कि आप दूसरे देश की बुराई करें, तभी अपने आप को देशभक्त साबित कर पाएँगे। दैट कि इट इज़ द ग्रोथ ये विकास है ऑफ़ लव प्यार का टू our country हमारे देश के लिए। I will allow मैं ये बात मानता हूँ। बट लेकिन दैट कि इट इज़ द नेचुरल ये प्राकृतिक है एंड नेसेसरी और आवश्यक है ग्रोथ ऑफ़ इट इसका जो विकास है, ये स्वाभाविक है, आवश्यक है। I absolutely deny मैं पूर्ण रूप से इससे इनकार करता हूँ। सुपरस्टिशन एंड एंथुजियाज्म सुपरस्टिशन अंधविश्वास एंड एंथुजियाज्म और उत्साह। टू भी आर हैं द ग्रोथ उपज ऑफ़ रिलीजन धर्म की। तो जो अंधविश्वास है और एंथुजियाज्म है। एंथुजियाज्म वैसे तो उत्साह अच्छी बात होती है, लेकिन यहाँ लेखक का तात्पर्य यहाँ उत्साह से न होकर अति उत्साह से है। अति उत्साह क्या होता है? जब आप अपने धर्म को लेकर बहुत ज़्यादा अब ऐसे कट्टर हो जाते हैं, है ना? कि जो कुछ भी है वो हमारा धर्म है, दूसरे सब धर्म बेकार हैं, बकवास हैं तो वो एंथ वो होता है ओवर एंथुजियाज्म यानी जो कट्टरपन है। तो ये कह रहा है Oliver Goldsmith के जो सुपरस्टिशन है, जो अंधविश्वास है और जो कट्टरपन है, जो अति उत्साह है, वो भी धर्म की उपज है। बट लेकिन who ever टुक कौन होगा जो कभी मानेगा इट इन हिज हेड अपने दिमाग में टू एफर्म कहने की ये सोचेगा भी दैट के they are वो हैं द नेसेसरी आवश्यक ग्रोथ उपज, विकास ऑफ़ दिस नोबल प्रिंसिपल इस नोबल मीन्स श्रेष्ठ प्रिंसिपल सिद्धांत। तो जो धर्म है वो तो नोबल प्रिंसिपल है, वो तो एक श्रेष्ठ सिद्धांत है, लेकिन उसमें से ये सुपरस्टिशन निकल आया, धर्म में से अंधविश्वास निकल आया, उसी में से ये कट्टरवाद निकल आया तो कौन कहेगा कि ये आवश्यक है धर्म के लिए, है ना? धर्म तो अच्छी भावना है, लेकिन उसी में से निकले हुए ये तो अच्छी चीज़ें नहीं है ना, अंधविश्वास तो अच्छी चीज़ नहीं है ना, कट्टरपन ये भी तो अच्छी बात नहीं है ना, तो कौन कहेगा? इसी तरीके से Oliver Goldsmith का मानना है कि पैट्रियटिज्म अच्छी बात है, लेकिन प्रेजुडिस ये तो बुरी बात है ना, प्रीपोजेशन ये तो बुरी बात है ना। They are वो हैं, इफ़ यू विल अगर तुम कहना चाहो तो, अगर तुम चाहो तो ये कह सकते हो, द बास्टर्ड स्प्राउट्स. बास्टर्ड होता है इलीगल चाइल्ड है ना? तो ये एक अवैधानिक औलाद है। बास्टर्ड स्प्राउट जो कि उग आया है, अंकुर होता है। स्प्राउट्स क्या होता है? आप खाते हैं ना, वो मूंग मूंग के अंकुर खाते हैं, गेहूँ के, मूंग के, चने के स्प्राउट्स खाते हैं तो वो अंकुर बोलते हैं। तो ये अवैधानिक अंकुर हैं ऑफ़ this heavenly plant. इस हेवनली मीन्स दैवीय प्लांट पौधे के। तो धर्म तो एक हेवनली प्लांट है, एक दैवीय पौधा है, लेकिन उसके अवैधानिक अंकुर हैं ये सुपरस्टिशन और एंथुजियाज्म। बट लेकिन not its natural and genuine branches, not नहीं है इट्स इसके यानी कि धर्म के, नेचुरल प्राकृतिक और जेन्युइन और वास्तविक एंड जेन्युइन ब्रांचेस शाखाएँ, एंड और मे सेफली एनफ और सेफली यानी आराम से सुरक्षापूर्वक एनफ पर्याप्त रूप से बी लॉब्ड ऑफ इनको काट कर फेंका जा सकता है। विदाउट डूइंग बिना किए एनी हार्म कोई चोट to the parent stock. Parent parent stock कहा है धर्म को, यानी मूल को, जड़ को। तो जड़ को बिना कोई चोट पहुंचाए इन शाखाओं को काट कर फेंका जा सकता है। ने नहीं, परहैप्स शायद, टिल जब तक कि वंस एक बार they are lobbed of इनको काट दिया जाए, दिस गुडली ट्री ये अच्छा पेड़, can never flourish नहीं समृद्ध हो सकता, इन परफेक्ट पूर्ण हेल्थ स्वास्थ्य एंड विगर और ताकत। यानी जब तक इन बुरी शाखाओं को काट कर नहीं फेंका जाएगा तब तक ये जो अच्छा पेड़ है ये इसको अच्छी हेल्थ नहीं मिल सकती, अच्छी विगर ताकत नहीं मिल सकती, इनको तो काटना ही पड़ेगा। इज़ इट नॉट क्या ये नहीं है, वेरी पॉसिबल बहुत संभव, दैट के आई मे लव मैं प्यार कर सकूँ, माय ओन कंट्री अपने खुद के देश को, अपने खुद के वतन को, विदाउट हेटिंग बिना नफरत किए, द नेटिव्स निवासियों से, ऑफ अदर कंट्रीज दूसरे देशों के, दैट के आई मे एग्जर्ट मैं दिखा सकूँ, द मोस्ट हीरोइक ब्रेवरी सबसे अधिक हीरो वाली यानी नायकों वाली ब्रेवरी बहादुरी, द मोस्ट सबसे ज़्यादा अनडॉन्टेड साहसी रिजोल्यूशन दृढ़ता, इन डिफेंडिंग बचाने में, सुरक्षा करने में इट्स लॉज इसके कानूनों की एंड लिबर्टी और इसकी स्वतंत्रता की विदाउट डेस्पाइजिंग बिना नफरत किए ऑल the rest बाकी सारे ऑफ़ the world संसार को एज कवर्ड्स कायरों की तरह और पोल्ट्रून्स या डरपोकों की तरह। मोस्ट सर्टेनली it is सर्वाधिक निश्चित रूप से ये है, संभव है। एंड और if it were not अगर ये नहीं होता but why need I suppose लेकिन मैं सोचूं ही क्यों? What is absolutely impossible जो कि एकदम असंभव है। But if it were not अगर ये नहीं होता I must own तो मैं ये मानूँगा I should prefer तो मैं ज़्यादा पसंद करूँगा the title उस पदवी को ऑफ़ the ancient philosopher जो कि उस प्राचीन दार्शनिक की है। और वो पदवी क्या है? Viz V I Z viz का मतलब? देखिए, ये जो विज है ना, ये लैटिन भाषा का एक शब्द है videlicet V I D E L I C E T videlicet Latin भाषा का शब्द है, जिसका मतलब होता है that is जो कि है। तो उसका, उसकी शॉर्ट फॉर्म है विज। तो viz a citizen of the world यानी संसार का नागरिक। तो मैं संसार का नागरिक होना ज़्यादा पसंद करूँगा to that of an Englishman बजाय एक अंग्रेज़ होने के, ए फ्रेंचमैन एक फ्रांसीसी होने के, अ यूरोपियन एक यूरोपियन होने के, और टू एनी अदर एपिलेशन या फिर कोई और ऐसा ही नाम या पदवी व्हाटसोएवर जो कोई भी हो। बजाय मैं ऐसा कोई नाम लेने के, मैं अपने आप को संसार का नागरिक कहना ज़्यादा पसंद करूँगा। तो इसके साथ ये ऐसे यहाँ ख़त्म हुआ। अब ज़रा क्वेश्चंस देख लेते हैं कि इस पर क्या पॉसिबल क्वेश्चंस बन सकते हैं। तो एक क्वेश्चन है what are the evil effects of national prejudices तो अभी आपने चैप्टर में देखा कि कितने सारे ईविल इफ़ेक्ट्स हैं, यानी दुष्प्रभाव हैं नेशनल प्रेजुडिसेस के। अगर हमारे अंदर प्रेजुडिसेस होंगे, पूर्वाग्रह होंगे तो हमारे अंदर एक नैरो माइंडेडनेस डेवलप होगी, एक संकीर्णता डेवलप होगी और संकीर्णता किसी भी व्यक्ति की पर्सनैलिटी के लिए अच्छी नहीं है, ना एक व्यक्ति के लिए अच्छी है और ना ही किसी देश के लिए अच्छी है। अगर आप दूसरे से नफरत करेंगे तो आप कैसे उम्मीद कर सकते हैं कि दूसरा आपसे प्यार करेगा, है ना? आप किसी दूसरे देश के लोगों से, उस देश से, उसके निवासियों से नफरत करेंगे तो ज़ाहिर सी बात है कि वो भी आपसे नफरत करेंगे। तो ये ईविल इफ़ेक्ट्स हैं नेशनल प्रेजुडिसेस के।
इसी को आप इलेबोरेट करके लिख दीजिएगा अगर डिस्क्रिप्टिव टाइप ऑफ क्वेश्चंस हो। सेकंड क्वेश्चन है who according to Goldsmith, यानी कौन गोल्डस्मिथ के अनुसार has a low and vulgar mind, उसका लो यानी कि नीच और वल्गर निकृष्ट माइंड होता है, and who is a gentleman, और कौन व्यक्ति सज्जन होता है। तो गोल्डस्मिथ के अनुसार लो एंड वल्गर माइंड उसका होता है जो प्रेजुडिसेस रखता है, जो प्रीपोजिशंस रखता है, जो दूसरों से नफरत करता है, जो दूसरे देश के लोगों से नफरत करता है, दूसरे देशों से नफरत करता है, उसका mind according to Goldsmith low and vulgar है। और दूसरी तरफ जेंटलमैन वो है जो सारे संसार के लोगों को समान समझता है, सारे संसार के लोगों से प्यार करता है, जो अपने आप को सिटीजन ऑफ द वर्ल्ड मानता है, भले ही ना माने सिटीजन ऑफ द वर्ल्ड, लेकिन अपने देश से प्यार करे, साथ ही दूसरे देश के लोगों से भी प्यार करे, उनसे नफरत ना करे, वो जेंटलमैन है, वो सज्जन व्यक्ति है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, are natural national prejudices the natural growth of love for one's country, यानी क्या जो राष्ट्रीय पूर्वाग्रह हैं वो प्राकृतिक उपज हैं ऑफ लव, प्यार के, फॉर वंस कंट्री, अपने देश के लिए, यानी अपने देश के लिए प्यार का प्राकृतिक उपज राष्ट्रीय पूर्वाग्रह है। तो इसका जवाब आप लिखेंगे नहीं, no, national prejudices are not the natural growth of love for one's country. और आगे आप लिखेंगे that this is proved by Oliver Goldsmith by giving the example of religion. धर्म का उदाहरण देके वो इस बात को प्रूव करता है। क्या कहता है वो कि रिलीजन अगर रूट है तो उसमें से कुछ बुरी शाखाएँ निकल आती हैं जिनमें से सुपरस्टिशन और एंथुजियाज्म है, यानी जो कट्टरपन है वो है और अंधविश्वास है। तो ये जो दो बुरी शाखाएँ हैं उनको क्या करना है, हमें काट कर फेंकना है। They are to be lopped off, ये कहा है उसने, अभी आपने चैप्टर जब पढ़ा, तो वो हमें काट कर फेंकनी है ताकि जो जड़ जिससे कि वो धर्म पेड़ निकला है धर्म रूपी, वो अच्छे से ग्रोथ कर सके। इसी प्रकार से ओलिवर गोल्डस्मिथ का कहना है कि ये नए जो नेशनल प्रेजुडिसेस हैं, जो पूर्वाग्रह हैं, प्रीपोजिशंस हैं, वो वही बुरी शाखाएँ हैं जो राष्ट्र प्रेम को बढ़ने नहीं देंगी। राष्ट्र प्रेम अगर वृक्ष है तो प्रेजुडिसेस, नेशनल प्रेजुडिसेस बुरी शाखाएँ हैं, उनको काटना जरूरी है, तो वो नेचुरल ग्रोथ तो कहीं ही नहीं जा सकती। ये आपको इस आंसर में लिखना है।
फिर लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, who does Goldsmith consider to be a citizen of the world? यानी गोल्ड स्मिथ किसको सिटीजन ऑफ the world कहता है, यानी संसार का नागरिक किसे कहता है? तो एक तो उसने एक फिलोसोफर का एग्जाम्पल दिया है कि एक फिलोसोफर था, उससे जब पूछा गया कि तुम किस देश के निवासी हो, तो उसने कहा I am a citizen of the world. और दूसरा गोल्ड स्मिथ उस व्यक्ति को सिटीजन ऑफ the world कहता है जो कि सभी देशों से प्यार करता है, सभी देशों के नागरिकों को प्यार करता है, सभी लोगों को समान समझता है, किसी से नफरत नहीं करता, किसी के खिलाफ प्रेजुडिस नहीं रखता, किसी के खिलाफ प्रीपोजेशन नहीं रखता। तो इसी तरीके से अगर आपने चैप्टर पढ़ा है ध्यान से और उसके, उसमें क्या-क्या बताया गया है वो पॉइंट्स आपने ध्यान दिया है, नोट किए हैं अपनी नोटबुक में, तो आप किसी भी क्वेश्चन का आंसर दे सकते हैं, चाहे वो क्वेश्चन मल्टीपल चॉइस हो या फिर डिस्क्रिप्टिव हो। अब मुझे लगता है ये वीडियो मुझे यहाँ समाप्त करनी चाहिए। धन्यवाद।